मुर्ण फ्रेंज मैं नाम अनुछ कुमार है और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो निया मोडल आया है हमारी कम्ती के दोवारा जो कि अभी मैं डोम पे बता रहा हूँ डोम और वोलेट तोनों का सेम प्रोसेस है कैसे उसको इनिस्लाइज करते हैं उसके बाद मैं दूसरा वीडियो उसको बनाओंगा कैसे उसको रिसेट करते हैं इनके से अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो मैं यहां से से पहले ब अपको मदद से आप कैसे कर सकते हैं समसे पहले आप राइट क्लिक करेंगे और आपके पास एक आप्के पास देखेगा अढ़ ऑपी कैम किसी किसी पुराने सॉप्टेवर में यहां पर आप डिवाइस का ऑप्सन आएगा किसी किसी और उने आट रिजिस्टेशन का भी एड आड इपी पे जायेंगे हम जब डिवाइस सर्च करेंगे ठीक है तो यह देखिए हमारा कैमरे का आई पी दिखा रहा है 192.168.1.250 जो कि by default IP होता है किसी भी CB plus का network camera का ठीक है उसके बाद यह चीज अगर आप डायटली अब एड करवा देंगे यहाँ पर तो यह camera आपक यह चीज नहीं कर रहे है ठीक है यह अभी आपका status cross दिखा रहा है ठीक है यह जब तक कि tick mark या फिर अगर आप दवा का यूज कर रहे हैं तो यह green नहीं दिखाए तब तक आप इसको add नहीं कर सकते हैं यह इसके लिए आपको in slice करना पड़ेगा जो में बता रहा है बताने इसको untick करेंगे अगर next कर देंगे तो वो by default जो password है वो NBR का उठा लेगा आपका IP चेंज नहीं होगा लेकिन password चेंज हो जाएगा आपका तो इस बात को ध्यान रखिएगा यहां पर आपका password डालने के लिए option आ गया इसका मैं बना देता हूं admin at the rate 123 ठीक है उसके बाद यह यहां भी बना देते हैं admin at the rate 123 यह combination की किया हुआ कि यह लिखा हुआ कि password length between 8 to 32 character and it is include at least two type of numbers that is numbers later or general characters ठीक है इसमे किसी भी 2 या 3 कम से कम दो चाहिए यहां पर इमेल आप इसलिए डाल दीजेगा इनके सब्सक्राइब पासवर्ड अगर आप भूलते हैं camera का तो आपको camera खोलने की ज़रूद नहीं पड़ेगा पिज कली ठीक है अगर आप नहीं डालते हैं तो फिर आपको camera हर हाल में आपको पिज कली खोल करके उसको hard reset करना पड़ेगा यहां पर मैं डाल देता हूं ठीक है अब यहां पर मैंने मेला डाल दिया है अपना ठीक है इसे आप next करेंगे और यहां पर आप फिर आपने हिसाब से according to सुविधा अनुसार आप IP चेंज कर दिया मैं डालता हूं 110 यह ठीक है जो भी आप डालना चाहते हैं यहां डाल करके next करेंगे यहां से यह device निले slice on okay हो गया अब आप जब इसका सर्च करेंगे यहां पर यहां पर स्टाटस ग्रीन हो गया आई पी बी चेंज हो गया है अब इसको आप एड करवाएंगे तो आपका यह कैमरा चलने लेगा दूसरी चीज और आप मैं बताना चाहूंगा कि बहुत बार एड करने के बाद आप जब इस ओ डाल करके ठीक है ओके कर दीजिए गा ठीक है उसके बाद यह कैमरा चलने ले लेगा जैसे यह टामरा हमारा उकौने अब आते हैं यह तो था ही ने चलने आप इसे ही अट कैमरे की नेच्ए कर सकते हैं या रहे ने क्यामरे को मंदद या न तो आट्टो को मतस्य करते हैं वह देखी जाओ सबसे पहले हम जाएंगे आइपी फाइंडर टूल पर ठीक है इस आइपी फाइंडर टूल पर जाने के बाद यह देखिए आइपी हमारा सर्च कर गए ठीक है न यहाँ पर आपको क्लिक करना है ठीक है स्टrant प्राइजिए का ओपशन प्रहा है यह तो पर क्लिक करना है कॉल उठाने में तो आप उस टाइम को बचा करके ये ये चीजे देखकर के आप अपना टाइम बचा सकते हैं